नमस्कार दोस्तों, UpscMaster में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे अनुच्छेद 12 पर, जिसमें राज्य की परिभाषा दी हुई है। मेरा नाम है मनोज तोषीयान और आप मुझे Facebook, Instagram, Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। मित्रों देखिए, इस अनुच्छेद में हम ये जानेंगे सबसे पहले कि इस अनुच्छेद के मूल प्रावधान क्या हैं, मूल प्रावधान इस अनुच्छेद के क्या हैं, और फिर हम करेंगे इस अनुच्छेद के मूल प्रावधान की व्याख्या अपने शब्दों में। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। देखिए मित्रों, मूल प्रावधान, मूल प्रावधान आपको थोड़ा ध्यान से देखना है। देखिए, इस भाग में, इस भाग में अर्थात भाग तीन की चर्चा हो रही है। इस भाग में जब तक कि संदर्भ से अन्यथा अपेक्षित ना हो, राज्य के अंतर्गत भारत की सरकार और संसद तथा राज्यों में से प्रत्येक राज्य की सरकार और विधानमंडल तथा राज्य के राज्य क्षेत्र के भीतर या भारत के नियंत्रण के अधीन सभी स्थानीय प्राधिकारी और अन्य प्राधिकारी हैं। अर्थात कहने का क्या तात्पर्य है, देखिए इस भाग में जब तक कि संदर्भ से अन्यथा अपेक्षित ना हो, अर्थात इसका इतने का अर्थ क्या है कि ये जो अनुच्छेद 12 में राज्य की परिभाषा दी गई है, यह केवल भाग तीन के प्रयोजन के लिए है, अन्य भाग के प्रयोजन के लिए नहीं है, जब तक कि राज्य शब्द की अलग से व्याख्या न की जाए। अच्छा, ये इतना चीज क्लियर हुई। अब इसको देखेंगे हम आगे। देखिए, अब राज्य में क्या-क्या कहा है कि राज्य में शामिल है भारत की सरकार व संसद, राज्य में शामिल हैं राज्य सरकारें व विधानमंडल, राज्य में शामिल हैं स्थानीय प्राधिकारी और राज्य में शामिल हैं अन्य प्राधिकारी। अर्थात यदि भाग तीन में कहीं भी राज्य शब्द का प्रयोग हुआ है तो वह इन चार निकायों में से कोई एक है। ठीक है, अब देखिए भारत की सरकार व संसद, यहां कोई समस्या नहीं है समझने में। राज्य सरकार व विधानमंडल, ये भी बिल्कुल क्लेरिफाई है। और स्थानीय प्राधिकारी, अन्य प्राधिकारी को हम एक बार देख लेते हैं। देखिए, स्थानीय प्राधिकारी वे सभी व्यक्ति व निकाय होते हैं जिन्हें विधि बनाने, आदेश या अधिसूचना जारी करने और उन्हें लागू करवाने की शक्ति प्राप्त होती है। जैसे नगर निगम, नगरपालिका, ग्राम पंचायत, जिलाधिकारी, एसडीएम, वो सारे के सारे लोकल अथॉरिटीज हैं। अन्य प्राधिकारी क्या है? देखिए, अन्य प्राधिकारी का जो शब्दावली है ये थोड़ी सी ये डिस्प्यूटेड है। कारण क्या है कि इसमें बहुत सारे जो है निकाय शामिल हो जाते हैं, परंतु फिर भी सर्वोच्च न्यायालय ने अन्य प्राधिकारी शब्द को कई मामलों में स्पष्ट किया है और किसको अन्य प्राधिकारी में शामिल किया जाए अथवा नहीं, अर्थात भाग भाग तीन में राज्य माना जाए या ना माना जाए, इसके लिए कुछ कसौटियां भी निर्धारित की हैं। साथ ही साथ यह भी स्पष्ट किया है कि ये कसौटियां अंतिम नहीं है, समय समय पर इनमें परिवर्तन किए जा सकते हैं। ये कसौटियां किस प्रकार की हैं? देखिए, ऐसे निकाय जो विधि के तहत गठित हों और वैधानिक शक्तियों का प्रयोग करते हों, ऐसे निकाय जो सरकार द्वारा प्राप्त वित्तीय सहायता हो, वित्त, जो सरकार द्वारा वित्तीय सहायता प्राप्त करते हों, और ऐसे निकाय जो सरकारी कार्यों का निष्पादन करते हों, और ऐसे निकाय जो सरकारी नियंत्रण के अधीन हो, वह जो है अन्य प्राधिकारी कहलाते हैं। देखिए, इस आधार पर हम देख सकते हैं nationalise bank, FCI, Indian railway, Bharatiya Jeevan Bima Nigam, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और केंद्रीय व राज्य विद्यालय जो हैं वो सभी जो है भाग तीन और अनुच्छेद बारह के तहत राज्य स्वीकार किए जाते हैं। मित्रों, आज का जो टॉपिक था वो इतना ही था। अब मुझे उम्मीद है कि आप जो है अनुच्छेद बारह जिसमें राज्य की परिभाषा दी गई है, जो केवल और केवल संविधान के भाग तीन के प्रयोजन के लिए है, उसको समझ गए होंगे। आपको स्क्रीन पर एक क्वेश्चन नजर आ रहा होगा, आप उसका जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आपका प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किस किसे भाग तीन के तहत राज्य नहीं कहा जा सकता? पहला निजी बैंक, दूसरा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, तीसरा एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, चौथा है एम्स। देखिए, आपके जो विकल्प हैं वो विकल्प आपको सामने नजर आ रहे होंगे। विकल्प ए है आपका केवल एक, विकल्प बी है केवल बी व तीन, दो व तीन, विकल्प सी है केवल तीन व चार, केवल डी है आपका केवल एक व चार। आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा इसको भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।